गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल GS capsule में। आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे और आपकी तैयारी अच्छी चल रही होगी। फ्रेंड्स, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो please regular current affairs, exam updates और स्टडी मटेरियल के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। 25 जून 2024 के जो करंट अफेयर्स चर्चा में रहे हैं उनको हम इस वीडियो में देखेंगे। भारतीय सेना के अगले उप प्रमुख कौन होंगे? तो जो vice chief of army staff हैं वो अब कौन बनेंगे? वो बने हैं एन एस राजा सुब्रमण्य जी, क्योंकि आपको पता है जो lieutenant general Upendra Trivedi sir हैं वो अब हमारे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बन गए हैं। लेफ्टिनेंट ज-, जो जनरल मनोज पांडे हैं उनकी जगह उन्होंने ली है। तो अब जो उप प्रमुख का पद था वो खाली हो गया था, उसकी जगह अब एन एस राजा सुब्रमण्य जी को नियुक्त किया गया है। अभी ये जो इंडियन आर्मी की सेंट्रल कमांड है उसका नेतृत्व कर रहे हैं। Lieutenant general N S Raja Subramani सेना के अगले उप प्रमुख होंगे और सरकार ने इस पद पर उनकी नियुक्ति को मंजूरी दे दी है। वह वर्तमान में सेना की मध्य कमान का नेतृत्व कर रहे हैं और लेफ्टिनेंट जनरल उपेंद्र द्विवेदी जी का स्थान लेंगे, जो अब आपके चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है। इसके अलावा कुछ और जो नियुक्तियां चर्चा में रही हैं उनको देख लेते हैं। Global wind energy council India के अध्यक्ष या प्रेसिडेंट किसको चुना गया है? गिरीश तांती जी को। Asian association of hair restoration surgeons के अध्यक्ष डॉक्टर कपिल दुआ जी को। प्रधानमंत्री के प्रधान सचिव यानी principal secretary doctor P K Mishra ji को, और इस पर इन्हें रीअपॉइंट किया गया है या पुनर्नियुक्ति दी गई है। और नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर या राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल जी को, इनको भी पुनर्नियुक्ति दी गई है। तो ये कुछ अभी अपॉइंटमेंट चर्चा में थे। भारत किस देश में अपना एक नया वाणिज्य दूतावास खोलने की घोषणा की है? तो भारत ने देखिए नहीं होगा श्रीलंका, बांग्लादेश में। अभी बांग्लादेश की जो प्रधानमंत्री हैं शेख हसीना जी, वो दो दिवसीय भारतीय यात्रा पर आई थी, उस दौरान ही ये घोषणा की गई। इसके अलावा ई मेडिकल वीजा, ठीक है, ई मेडिकल वीजा, क्योंकि कई सारे लोग, आपको पता है भारत का पड़ोसी देश है, तो कई सारे लोग यहाँ पर उपचार के लिए आते हैं, मेडिकल ट्रीटमेंट के लिए आते हैं, तो उनके लिए इस फैसिलिटी को सुगम बनाने के लिए या ईजी बनाने के लिए, यूजर फ्रेंडली बनाने के लिए ई मेडिकल वीजा की फैसिलिटी की शुरुआत भी भारत के द्वारा की जाएगी। थोड़ा सा इसके बारे में देख लेते हैं। आ, पश्चिम, ये उत्तर पश्चिम क्षेत्र है हमारा, इसके सेवाओं के सुविधाओं के लिए बांग्लादेश के रंगपुर में एक नया वाणिज्य दूतावास खोला जाएगा। बांग्लादेश देखिए इंडिया की कई सारी पॉलिसीज हैं, जैसे नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी है, इसके अलावा एक्ट ईस्ट पॉलिसी है, विजन सागर, सागर आपका क्या है, securities and growth for all in the region, क्योंकि वे ऑफ बंगाल का रीजन है, इंडिया का पड़ोसी देश है, तो इनकी सिक्योरिटी के लिए भारत एक नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर बनना चाहता है, ये भारत का विजन है। इसके अलावा इंडो पैसिफिक विजन के लिए, या जो हिंद और प्रशांत महासागर वाला क्षेत्र है उसके लिए एक महत्वपूर्ण रोल प्ले करता है बांग्लादेश। बात करें बांग्लादेश की जो स्थापना हुई है कब हुई है, 1971 में जो लिबरेशन वॉर हुई थी उसके बाद इसकी स्थापना की गई थी, क्योंकि पहले इसको ईस्ट पाकिस्तान या पूर्वी पाकिस्तान के नाम से जाना जाता था।
इसके अलावा देखिए मैंने ये भी डाला है, भारत चिकित्सा उपचार के लिए भारत आने वाले बांग्लादेशी नागरिकों के लिए ई मेडिकल सुविधा शुरू करेगा। अब देखिए बांग्लादेश हमारे लिए ज्योग्राफिकली भी इंपॉर्टेंट है, क्यों? इंडिया जो सबसे लंबा इंटरनेशनल बॉर्डर शेयर करता है वो बांग्लादेश के साथ ही करता है। लगभग चार हज़ार छियानवे किलोमीटर का बॉर्डर हम बांग्लादेश के साथ शेयर करते हैं। और कितने भारतीय राज्यों से सीमा लगती है? टोटल पांच भारतीय राज्यों से बांग्लादेश सीमा साझा करता है। वेस्ट बंगाल, असम, मेघालय, त्रिपुरा और अंतिम है मिजोरम। ठीक है, इन पांच राज्यों से बांग्लादेश बॉर्डर शेयर करता है। सबसे लंबा बॉर्डर हम इसी से शेयर करते हैं। बात करें सेकंड रैंक, तो सेकंड रैंक है चाइना की। चाइना के साथ हम चौंतीस सौ अट्ठासी किलोमीटर का बॉर्डर बनाते हैं। और तीसरी रैंक है पाकिस्तान की, तैंतीस सौ तेईस किलोमीटर का बॉर्डर हम पाकिस्तान के साथ शेयर करते हैं। ठीक है, इसके अलावा देखिए बांग्लादेश अभी थोड़ा सा चर्चा में और था। बांग्लादेश में एक बंदरगाह है, मोंगला बंदरगाह, ठीक है, इसमें भारत इंटरेस्टेड है। इसके अलावा ये बांग्लादेश का सेकंड लार्जेस्ट पोर्ट है, ठीक है, सबसे बड़ा पोर्ट है बांग्लादेश का चिट्टागोंग, जो आपको यहाँ पर दिख रहा होगा। इसके अलावा बांग्लादेश में एक बहुत फेमस लेक है कबताई लेक, ठीक है, काफी बड़ी ये लेक है, ये बहुत फेमस है। और आपको पता है जो गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियां मिल जाती हैं उसके बाद जो डेल्टा बनता है वो आपका बांग्लादेश में ही बनता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं माउथ ऑफ द गंगेज, ये बे ऑफ बंगाल है। तो इस वजह से बांग्लादेश लगातार चर्चा में रहता है। और यहाँ पर आपका रंगपुर है जहां पर भारत एक वाणिज्य दूतावास एस्टेब्लिश करेगा। एक बार पूछ लिया था जो ब्रह्मपुत्र नदी है इसको बांग्लादेश में किस नाम से जाना जाता है? इसको बांग्लादेश में जमुना के नाम से जाना जाता है। तो यही सारे इंपॉर्टेंट कुछ फैक्ट्स बांग्लादेश से हो गए। बॉर्डर याद रखिएगा, बॉर्डर पूछने की संभावना ज्यादा रहती है। लाल सिर वाले गिद्धों के लिए वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देखिए इस बार का। इनको रेड हेडेड वल्चर बोला जाता है इंग्लिश में। दुनिया का पहला संरक्षण केंद्र किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? देखिए भारत का नहीं, दुनिया का पहला कंजर्वेशन सेंटर होने वाला है। और आगे बताऊंगा क्यों, इसका कारण क्या है। तो ये उत्तर प्रदेश के महाराजगंज में, ठीक है, ये सेंटर एस्टेब्लिश किया जाएगा। देखिए होता क्या है, जो ये प्रजाति है ये ऑलरेडी आपकी जो आईयूसीएन की रेड डेटा बुक है उसमें शामिल है। आपको पता होगा कारण क्या था, जो हमारे यहाँ पहले एक N S A I D diclofenac, ठीक है, डाइक्लोफेनाक यूज किया जाता था। ये क्या था? Non steroidal anti inflammatory drug था। इसकी वजह से गिद्धों की संख्या में काफी ज्यादा कमी आने लगी थी। और इसी का कारण था कि जो एशियन किंग वल्चर है इसको रेड डेटा बुक में डालना पड़ा क्योंकि इसकी संख्या काफी कम हो गई। अब देखिए इसकी ब्रीडिंग में परेशानी क्या है, प्रजनन में परेशानी क्या है। ये पूरी लाइफ में एक ही पार्टनर चुनते हैं और साल में केवल एक एग देते हैं।
ठीक है, अब आप देख लीजिए समस्या यहाँ पर है, अगर वो एक एग भी खराब हो जाता है फिर पूरे साल ये कोई भी अंडा नहीं देते। तो इसकी, इसी जो ये क्वालिटी है, क्वालिटी आप इसे कहिए, इसके कारण इसके कंजर्वेशन में या प्रजनन में काफी समस्याएं आती हैं। तो इसी के लिए अब महाराजगंज में इस तरीके का पहला प्रजनन केंद्र बनने वाला है। यह प्रजाति देखिए 2007 में अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ की लाल सूची में सूचीबद्ध है और इस जो सेंटर का नाम होगा वो होगा Jatayu conservation and breeding centre. इस तरीके का देखिए ये दिखता है, इसीलिए इसका नाम रेड हेडेड वल्चर है। भारत में टोटल गिद्धों की 9 स्पीशीज पाई जाती हैं या 9 प्रजातियां पाई जाती हैं, ये उसमें से एक है। लास्ट टाइम देखिए जो उसको देखा गया था वो चित्रकूट में देखा गया था, इंडिया में जो स्पॉट इसको किया गया था। तो ये काफी इंपॉर्टेंट कंजर्वेशन प्रोजेक्ट है और विश्व का इस तरीके का पहला सेंटर ये बनाया जाएगा, तो इसको आप याद रखिए, ये इंपॉर्टेंट है। हाल ही में कौन सा हवाई अड्डा स्वसेवा बैगेज ड्रॉप सिस्टम शुरू करने वाला देश का पहला हवाई अड्डा बन गया है? तो यात्रा को सुगम बनाने के लिए ये एक पहल शुरू की गई है और इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो नई दिल्ली का है उसमें यह सुविधा शुरू की गई है। इसके अलावा अभी अमित शाह जी ने भी वहां पर एक सुविधा एस्टेब्लिश की है, स्पेशली जो माइग्रेंट्स या इमिग्रेशन काउंटर होता है, जो विदेशी यात्री भारत घूमने आते हैं उनकी यात्रा को सुगम बनाने के लिए, सीमलेस बनाने के लिए वो शुरू किया गया है, तो वो भी देख लेते हैं। यहाँ पर आप पढ़ेंगे दिल्ली के इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे लिमिटेड ने 17 जून को स्वसेवा बैगेज ड्रॉप सिस्टम शुरू किया। ये इंडिया में इस तरीके का पहला है। इसके अलावा बात करेंगे, नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पर केंद्रीय गृह मंत्री एवं सहकारिता मंत्री श्री अमित शाह ने नई दिल्ली के इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के टी थ्री यानी टर्मिनल 3 पर फास्ट ट्रैक इमिग्रेशन विश्वसनीय यात्री कार्यक्रम का उद्घाटन किया। इसको F T I T T P यानी, अ, fast track immigration trusted travellers programme ये इसको बोला जा रहा है। तो ये दोनों देखिए अभी इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर शुरू किए गए हैं। हाल ही में 43वें विश्व चिकित्सा एवं स्वास्थ्य खेल कहाँ आयोजित किए गए? तो ये फ्रांस में एक जगह है सेंट ट्रोपेज, वहां पर ये आयोजित किए गए। आपको एडिशन भी याद रखना है। इसके अलावा देखिए यहाँ इंपॉर्टेंट क्यों है, इसमें भारतीय सेना के कुछ हैं लोग जिन्होंने अवार्ड जीते हैं। तैंतालीसवें विश्व चिकित्सा एवं स्वास्थ्य खेलों में सशस्त्र सेना चिकित्सा सेवा के 4 अधिकारियों ने रिकॉर्ड 32 पदक इसमें जीते हैं। देखिए इसी की तरह ब्रिक्स, ठीक है, ब्रिक्स गेम्स ये भी अभी आयोजित किए गए थे कजान रशिया में, रूस में ये आयोजित किए गए, इसको याद रखना है आपको, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ब्रिक्स की अभी फॉरेन मिनिस्टर्स की या विदेश मंत्रियों की जो बैठक हुई है वो रूस में ही हुई है, तो वहीं पर आयोजित ये किए गए थे। हाल ही में दुनिया का सबसे पुराना दीमक का टीला किस देश में खोजा गया है? तो ये साउथ अफ्रीका में अभी दीमक का टीला खोजा गया है।
और साउथ अफ्रीका के कहां पर नामकुआ लैंड एक जगह है, वहां पर ये टीला खोजा गया है। लगभग आप देखेंगे कार्बनिक कार्बन के हिसाब से तेरह हजार से उन्नीस हजार साल पुराना है और कार्बोनेट इसमें जो मिले हैं वो चौंतीस हजार साल पुराने हैं। तो काफी पुराना टीला मिला है और विश्व का सबसे पुराना दीमक का टीला इसको बोला जा रहा है। बात करें साउथ अफ्रीका की, साउथ अफ्रीका की कैपिटल क्या है? प्रिटोरिया। देखिए मैंने साउथ अफ्रीका का मैप लगाकर उस दिन आपको पूरा डिटेल में समझाया था, तो पिछले करंट अफेयर्स के वीडियोस में आप देख लीजिएगा। अगर बात करें साउथ अफ्रीका की करेंसी की, तो रैंड इसकी कैपिटल सॉरी करेंसी है, ठीक है, तो इसको याद रखिए। स्वामी विवेकानंद निशक्त स्वावलंबन प्रोत्साहन योजना जो हाल ही में खबरों में रही, किस राज्य की सामाजिक सुरक्षा योजना है? तो ये झारखंड की एक सोशल सिक्योरिटी स्कीम है और इस पे जो एनीमिया है, या हम पूरा कहें तो सिकल सेल एनीमिया, उसके लिए अभी जो उससे जो पीड़ित व्यक्ति है उसको कहीं ना कहीं ये प्रोटेक्ट करने के लिए हेल्प करती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके तहत एक हजार रुपए की मासिक पेंशन इन लोगों को दी जाएगी जो सिकल सेल एनीमिया से पीड़ित है। आप मुझे कमेंट करके बताइएगा अभी हाल ही में सिकल सेल डे या सिकल सेल दिवस किस दिन मनाया गया था, इसको बताइएगा आप, ये काफी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा बात करें कुछ और स्कीम्स की, तो देखिए एक तो मुख्यमंत्री निजुत मोइना योजना, ये अभी चर्चा में है, ये असम सरकार की स्कीम है बाल विवाह को रोकने के लिए और जो गर्ल चाइल्ड एजुकेशन है, जो लड़कियां हैं उनकी शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए स्कीम है। नाम बता देता हूं, मुख्यमंत्री निजुत मोइना योजना। इसके अलावा पीएम श्री पर्यटन हवाई सेवा, ये मध्य प्रदेश के द्वारा शुरू की गई है। मध्य प्रदेश के जो इंपॉर्टेंट टूरिस्ट प्लेसेस हैं, खजुराहो है, ओरछा है, रीवा है, इनको जोड़ने के लिए। इसके अलावा एक जल स्वावलंबन अभियान 2.0, ये राजस्थान सरकार की स्कीम है वाटर कंजर्वेशन के लिए। तो ये कुछ अभी स्कीम्स जो चर्चा में बनी हुई थी। स्पेनिश ग्रैंड प्रिक्स 2024 किसने जीता है? तो ये मैक्स वर्स्टैपन ने जीता है। इससे पहले इन्होंने कैनेडियन ग्रैंड प्रिक्स को भी जीता था। तो मैंने डाले हैं रिवीजन के लिए। कनाडाई ग्रैंड प्रिक्स 2024 रेड बुल के मैक्स वर्स्टैपन, ये नीदरलैंड के प्लेयर हैं। मोनाको ग्रैंड प्रिक्स फरारी के चार्ल्स लेक्लर्क मोनाको के ही हैं। एमिलिया रोमाना ग्रैंड प्रिक्स ये रेड बुल के मैक्स वर्स्टैपन ने ही जीती, नीदरलैंड के हैं। मियामी ग्रैंड प्रिक्स ये मैकलारेन के लैंडो नॉरिस ने जीती, जो ब्रिटेन के हैं। तो ये कुछ अभी ग्रैंड प्रिक्स चर्चा में थी। किस शहर को आधिकारिक तौर पर यूनेस्को के साहित्य शहर के रूप में मान्यता दी गई है? तो देखिए अभी कोझिकोड जो केरल में स्थित एक शहर है, इसको यूनेस्को के सिटी ऑफ लिटरेचर या साहित्य के शहर के रूप में मान्यता दे दी गई है। पहले इसकी घोषणा हो गई थी, लेकिन अब आधिकारिक तौर पर इसको घोषणा इसकी कर दी गई है। यहाँ पर आप इसके बारे में पढ़ सकते हैं। कोझिकोड के बारे में कुछ फैक्ट्स हल्के से देख लेते हैं। कोझिकोड में हर साल आपका केरल साहित्य महोत्सव का आयोजन किया जाता है। कोझिकोड केरल राज्य का दूसरा सबसे बड़ा शहर है। पहले इसको कालीकट के नाम से जाना जाता था। इसका जो नाम लिया गया है वो कोयल कोटा यानी किला से लिया गया है, जिसका मतलब होता है किलेबंद महल।
यानी फोर्टिफाइड पैलेस। तो ये कुछ इससे संबंधित फैक्ट होगा, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है क्योंकि भारत का ये पहला सिटी ऑफ लिटरेचर है। बात करें यूनेस्को की, यूनेस्को की स्थापना 1945 में की गई है। यूनेस्को का जो हेडक्वार्टर है वो पेरिस में स्थित है। हाल ही में भारत की पहली भूमिगत कोयला गैसीकरण पायलट परियोजना का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? तो ये झारखंड के जामताड़ा में एक कोयला ब्लॉक है कास्ता, ठीक है, कास्ता कोल ब्लॉक, ठीक है, वहां पर अभी इसका उद्घाटन किया गया है इस कोल गैसिफिकेशन पायलट प्रोजेक्ट का। और भारत की इस तरीके की अंडरग्राउंड कोल गैसिफिकेशन की पहली परियोजना है। देखिए अगर कोयले की बात करें तो भारत में सबसे ज्यादा जो कोयला के भंडार हैं वो झारखंड में ही हमें देखने के लिए मिलते हैं, ठीक है। अगर रिजर्व की बात करूं यानी भंडारों की, अगर प्रोडक्शन की बात करें तो उसमें भी झारखंड आपका फर्स्ट रैंक पर आता है, ठीक है। झारखंड में एक बहुत फेमस माइन है झरिया, ठीक है, झरिया माइन, ये आपके कोल प्रोडक्शन के लिए फेमस है। इसके अलावा कुछ और कोल माइंस हैं जो झारखंड में स्थित हैं वो बता देता हूं, जैसे चंद्रपुरा है, बोकारो है, गिरीड है, करणपुरा, ये भी आ चुका है, इसको भी लिख लीजिए, ये भी इंपॉर्टेंट है, करणपुरा, ये भी एक इंपॉर्टेंट कोल फील्ड है वेस्ट सॉरी झारखंड में। वेस्ट बंगाल में काफी इंपॉर्टेंट फील्ड है रानीगंज, ठीक है, ये आपका वेस्ट बंगाल में स्थित है, ठीक है। तो ये कुछ और कोल से संबंधित मैंने आपको फैक्ट्स बता दिए। कोल अगर बात करें तो चार तरीके का होता है, आप सबको थोड़ा सा जल्दी से बता देता हूं। पहला होता है एंथ्रेसाइट, माफ कीजिए एंथ्रेसाइट, दूसरा होता है बिटुमिनस, तीसरा लिग्नाइट, चौथा पीट, ठीक है। ये घटते क्रम में कार्बन का ऑर्डर होता है। सबसे ज्यादा कार्बन आपको एंथ्रेसाइट में मिलेगा या वोलेटाइल कंटेंट, सबसे कम आपको पीट में मिलेगा। लिग्नाइट को ब्राउन कोल या भूरे कोयले के नाम से भी जाना जाता है, ये प्रश्न भी पूछ चुका है। World table tennis contenders single खिताब जीतने वाला पहला भारतीय कौन बन गया है? तो श्रीजा अकुला जी, ये फीमेल टेबल टेनिस प्लेयर है, ये अभी इसमें इस टूर्नामेंट को जीता है इन्होंने और ऐसा करने वाली ये पहली भारतीय प्लेयर बन गई हैं। ये ओलंपिक के लिए भी क्वालिफाई कर चुकी हैं। हाल ही में किस राज्य सरकार ने राज्य के सभी जिलों में एक प्रधानमंत्री उत्कृष्टता महाविद्यालय की स्थापना को मंजूरी दी है? तो मध्य प्रदेश जो सरकार है ये हर जिले में एक प्रधानमंत्री उत्कृष्टता महाविद्यालय इसकी स्थापना करेगी। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस हर साल 23 जून को मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस 2024 का विषय क्या रहा? तो इस बार इसका विषय है लेट्स मूव एंड सेलिब्रेट।
ठीक है, इसके बारे में नीचे आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस का जो इतिहास है वो 23 जून अठारह सौ चौरानवे से शुरू होता है, जब पेरिस के सोरबोन में अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति की स्थापना की गई थी। देखिए इसके अलावा इस बार जो ओलंपिक आपके आयोजित किए जा रहे हैं सबको पता है पेरिस में आयोजित किए जा रहे हैं। 2028 के जो ओलंपिक होंगे वो होंगे अमेरिका के लॉस एंजलिस में। पहले ओलंपिक सबसे पहले कहां पर हुए थे? अठारह सौ छियानवे में एथेंस में सबसे पहले ग्रीष्मकालीन ओलंपिक हुए थे। अगर शीतकालीन ओलंपिक की बात करें तो 1924 में आयोजित किए थे चामोनिक्स फ्रांस में। ये शीतकालीन ओलंपिक की मैं बात कर रहा हूं, तो ये इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। तो यही हमारे आज के सारे करंट अफेयर्स थे जो विभिन्न विभिन्न क्षेत्रों से संबंधित थे। अगर आपको यूजफुल लगा हो सेशन, आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you so much.